Hello friends, good morning to all of you and welcome to Study with Gyan Prakash. देखिए, यहाँ पर एक बहुत बड़ी शिक्षक भर्ती के बारे में सबसे पहले डिस्कस करते हैं। जैसा कि आप लोग जानते भी होंगे कि कुल एक लाख अठहत्तर हज़ार पदों पर शिक्षक भर्ती का विज्ञापन इसी माह के अंत तक जारी होने वाला है और इस विज्ञप्ति में आपको प्राइमरी के साथ साथ जूनियर, TGT और PGT यानी कि सभी वर्गों के लिए पद देखने को मिलने वाले हैं। तो उत्तर प्रदेश के पड़ोसी राज्य बिहार में ये शिक्षक भर्ती जो है ये होने वाली है, जिसके लिए कैबिनेट की मंजूरी मिल चुकी है। और यहाँ पर देखिए अगर तो सारी डिटेल्स आपके सामने हैं। कुल एक लाख अठहत्तर हज़ार नई शिक्षक भर्ती के प्रस्ताव पर मुहर लग गई है। नए शिक्षकों का जो वेतन है वो भी तय कर दिया गया है। तो यहाँ पर देखिए जो वेतन है वो कक्षा एक से पाँच तक रहेगा चौवालीस हज़ार एक सौ तीस रुपये। जूनियर के लिए होगा उनचास हज़ार पचास रुपये, नौ और दस के लिए तिरपन हज़ार नौ सौ सत्तर रुपये और कक्षा ग्यारह और बारह के लिए यह सैलरी होगी पचपन हज़ार छः सौ दस रुपये। नई शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जल्द जारी किया जाएगा, यानी कि इसके बारे में जो डिप्टी सीएम हैं बिहार के, उनकी ओर से एक ट्वीट आया था डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव की ओर से, जिसमें बताया गया था कि कुल एक लाख अठहत्तर हज़ार नए पदों पर बहाली को मंजूरी दे दी गई है और ये जो विज्ञप्ति है ये आपको इसी माह के अंत तक देखने को मिल जाएगी। तो फिलहाल ये एक बड़ी खबर है, इस पर पहले भी मैं आप लोगों को सारी डिटेल्स चेक करवा चुका हूँ। तो आगे जैसे भी जो भी जानकारी प्राप्त होगी उसके बारे में आपको सूचनाएं उपलब्ध होती रहेंगी। और फ्रेंड्स, वहीं पर बात करें तो उत्तर प्रदेश में भी जो कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालय होते हैं उसमें शिक्षक भर्तियां हो रही हैं, लेकिन यहाँ पर आवेदक सिर्फ महिलाएं हो सकती हैं, यानी कि पुरुषों को इसमें जगह नहीं मिलती है। फिलहाल इसके बारे में एक नोटिफिकेशन और भी जारी किया गया है। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, इसमें जो उम्र सीमा है वो 25 से 45 साल है और जो पदों की संख्या है वो आपके सामने आपकी स्क्रीन पर है। गणित के लिए कुल पाँच पद हैं, विज्ञान के लिए छः पद हैं, अंग्रेजी के लिए कुल दो पद हैं, हिंदी के लिए तीन पद हैं और सामाजिक विषय के लिए कुल दो पद हैं। तो कुल पद जो यहाँ पर पूर्णकालिक हैं वो अट्ठारह हैं। वहीं पर अगर देखा जाए तो जो अंशकालिक महिला शिक्षिका होंगी उनके लिए जो पद हैं कंप्यूटर, इसके अलावा संगीत और स्काउट गाइड के लिए, तो कुल पदों की संख्या यहाँ पर चौदह है। इसके अलावा यहाँ पर क्लर्क के लिए और रसोइया के लिए भी पद हैं, साथ ही साथ चौकीदार महिला के लिए भी पद निर्धारित किए गए हैं। यहाँ पर जो आपकी उम्र होगी उसकी गणना एक अप्रैल 2023 को की जाएगी। आपकी उम्र 25 साल से लेकर 45 साल के बीच में होनी चाहिए। आवेदन जो है ये ऑफलाइन होंगे, जिसके लिए यहाँ पर फॉर्म दिया गया है और ये फॉर्म भरकर आपको स्पीड पोस्ट या रजिस्ट्री से इस प्रकार से भेजना है कि ये फॉर्म बाराबंकी में आपको जो है 25 तारीख तक यानी कि 25 मई तक हर हालत में पहुंच जाए।
तो जिस एड्रेस पर यह भेजा जाना है उसके बारे में जानकारी आपको यहाँ पर दे दी गई है कि 25 तारीख को शाम 6 बजे तक ये डाक जो है आपका जो है पहुँच जाना चाहिए। कहाँ पर? कार्यालय जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी, निकट विकास भवन बाराबंकी। ठीक है, तो ये एड्रेस है। बाकी की जो डिटेल्स है अगर इसको आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप Telegram channel study with Gyan Prakash पर आइए, वहाँ पर आपको ये नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा। साथ ही साथ आप बाराबंकी की जो एनआईसी की वेबसाइट है उस पर भी आपको ये विज्ञप्ति देखने को मिल जाएगी। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, और प्रस्तावित आयोग के कारण लटकी भर्ती, जैसा कि आप लोग जानते हैं उत्तर प्रदेश के जो भी डिग्री कॉलेज हैं उसमें असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती के लिए बहुत पहले विज्ञापन जारी किया गया था, लगभग अगस्त 2022 में इस पर आवेदन लिए गए थे। और इसके बाद फिर धीरे-धीरे क्या हुआ कि जो सदस्य थे वो रिटायर होते चले गए और उत्तर प्रदेश में एक नए शिक्षक सेवा चयन आयोग के गठन को लेकर मंजूरी प्रदान कर दी गई है, लेकिन यह आयोग अभी अस्तित्व में आया नहीं है। तो जो अभ्यर्थी आवेदन किए थे असिस्टेंट प्रोफेसर शिक्षक भर्ती में, फिलहाल वो अभ्यर्थी अब कोर्ट गए हैं और कोर्ट की ओर से एक बड़ी बात कही गई है और वो बात ये है कि किसी संस्था को निरर्थक नहीं बना सकती सरकार। इस मामले में जो अगली सुनवाई है वो 16 मई को होगी, लेकिन यहाँ पर असिस्टेंट प्रोफेसरों की भर्ती को लेकर कोर्ट ने काफ़ी जो सख्ती दिखाई है और कहा है कि आप जो है क्लियर कट बताइए कि ये भर्ती कब तक पूरी हो सकती है और अगर कोरम पूरा नहीं हो पा रहा है तो क्यों पूरा नहीं हो पा रहा है। साथ ही साथ ये भी कहा गया है कि याची के अधिवक्ता अनु बर्नवाल ने, ने जब कोर्ट को बताया कि राज्य सरकार उच्च शिक्षा, माध्यमिक शिक्षा और प्राथमिक शिक्षा का एक चयन बोर्ड यानी कि चयन आयोग बनाना चाहती है, इसलिए आयोग और बोर्ड के सदस्यों का कार्यकाल पूरा होने के बाद भी पद नहीं भर रहे हैं, तो कोरम के अभाव में चयन प्रक्रिया रुकी हुई है। उन्होंने कहा कि ऐसे मामलों में आवश्यकता का सिद्धांत यानी कि डॉक्ट्रिन ऑफ नेसेसिटी थियरी जो होती है, ये सिद्धांत लागू कर बचे सदस्यों को चयन पूरा करने की अनुमति दी जाए। न्यायमूर्ति अजित कुमार ने कहा कि कैबिनेट प्रस्ताव पारित कर चुकी है, लेकिन जब तक यह कानून न बन जाए तब तक वर्तमान व्यवस्था ही प्रभावी रहेगी। सरकार किसी संस्था को निरर्थक नहीं कर सकती है। महेंद्र सिंह और तीन अन्य की याचिका में 2022 से रुकी 917 सहायक प्रोफेसरों की भर्ती पूरी करने की मांग की गई है। कुल पदों की संख्या यहाँ पर 917 है और लगभग एक लाख अभ्यर्थी इसमें आवेदक हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर कोर्ट के द्वारा जो टिप्पणी की गई है उसको देखते हुए यही लगता है कि आगामी कुछ समय में इस भर्ती के रिगार्डिंग कुछ पॉजिटिव न्यूज़ आपको देखने को मिल सकती है। फिलहाल इस पर अगली सुनवाई 16 तारीख को होगी, 16 मई को। तो देखते हैं कि इसमें सरकार की ओर से क्या कहा जाता है और उसी के मुताबिक जो आगे समय होगा उसमें ये भर्ती का जो दिशा जो दिशा निर्धारण होगा वो तय हो पाएगा। यानी कि अब 16 मई तक इंतजार करिए, आपको इस भर्ती के बारे में कुछ नई अपडेट देखने को मिलेगी।
वहीं पर फ्रेंड्स अगर हम बात करें परिषदीय शिक्षकों की पदोन्नति के बारे में, तो जैसा कि आप लोग जानते हैं लंबे समय से अपने प्रमोशन का इंतजार कर रहे परिषदीय शिक्षकों की पदोन्नति पर एक बार फिर से संकट है। और ये संकट इस बार क्या है, ये संकट है टीईटी का। बहुत सारे टीचर ऐसे हैं जो टीईटी लागू होने से पूर्व ही शिक्षक बन चुके हैं, लेकिन अब जो नियमावली एनसीटीई की ओर से जारी की गई है उसमें कहा गया है कि प्रमोशन सिर्फ उन्हीं को मिलेगा जो लोग टीईटी पास हैं, और वो भी जूनियर टीईटी। तो यहाँ पर तो सबसे पहले ये कहा गया बेसिक शिक्षा परिषद की, परिषद की तरफ से जिलों को पत्र भेजकर कि 31 मार्च 2023 तक शिक्षकों की वरिष्ठता सूची तैयार की जाए। इसके साथ ही ऑनलाइन शिक्षकों से वरिष्ठता सूची को लेकर भेजी गई आपत्तियों का निस्तारण किया जाए। इसके बाद कहा गया कि 30 अप्रैल तक वरिष्ठता सूची तैयार करने के लिए कह दिया गया था। फिर कहा गया कि 2 दिन बाद मतलब परिषद की ओर से जूनियर टीईटी पास शिक्षकों की सूची मांगी गई है। तो जैसे ही टीईटी पास शिक्षकों की सूची मांगी गई तो वो अभ्यर्थी यानी कि वो टीचर जो टीईटी पास नहीं है, अब उनके मन में तमाम तरीके की शंकाएं हैं। हालांकि अभी इस मैटर पर कुछ भी क्लियर कट सामने नहीं आया है, लेकिन अगर एनसीटीई की गाइडलाइन को माने तो प्रमोशन के लिए जूनियर टीईटी पास होना कंपलसरी है। फिलहाल अभी जो इस पर भी अपडेट होगी वो आने वाले समय में भी आपको मिलेगी। मैं आपको बताना चाहता हूं कि अब आपके पास समय बहुत कम बचा हुआ है, चाहे आप यूपी पीसीएस की तैयारी कर रहे हों या फिर वीडियो री एग्जाम के, तो दोनों ही के लिए बजट 2023-24 एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है और उसमें भी घोषित सभी महत्वपूर्ण योजनाएं हैं। इस पर एक शॉर्ट वीडियो अपलोड कर दिया गया है आपके channel IAS PCS master class पर, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। तो बाकी के जो टॉपिक हैं उस पर भी वीडियोस लगातार आपको दिए जा रहे हैं, तो आप लोग जो है ये सारे वीडियो ज़रूर देखा करें और अपनी तैयारी को एक नई दिशा दें। तो फ्रेंड्स फिलहाल आज के वीडियो में बस इतना ही। बाकी डिटेल्स के लिए आप लोग पहला कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हैं। हम मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए। नमस्कार, जय हिंद।